Hello everyone and welcome to my channel. मेरा नाम है वरुण कुमार और मैं हूं आप लोगों का Indian Bullionaire. तो रातों रात Gold और silver के प्राइस में थोड़ा सा राइज देखा गया, थोड़ा प्राइस ऊपर गया और इंडिया में जब सुबह मार्केट्स खुली तो बाकी सारे लोगों ने ऑब्जर्व किया कि ये तो ऊपर चला गया है, अब क्या करना चाहिए, अब खरीदना चाहिए या अभी भी नीचे जाएगा। तो ये सारे सॉर्ट ऑफ सवाल तो बार बार आते रहते हैं, लेकिन थोड़ा सा बात करके डिस्कस करके शायद मैं आपको पर्सपेक्टिव दे दूं कि आप ऐसे सवाल से कैसे बच सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दें, मेरे चैनल को Subscribe कर दें अगर आपको Gold silver रिलेटेड वीडियोस अच्छी लगती हैं, जैसे कि ऐसे news headlines and unboxing videos. आज की वीडियो हम स्टार्ट कर रहे हैं ये लाइव मिंट के आर्टिकल से, जिसका टाइटल कहता है gold prices today jump but still down 11,000 from record high, silver surges. आपको पता है Gold मैक्सिमम गया था अराउंड 56,000 एंड silver गया था 76,000। We talking about अगस्त 2020। तब से लेके अब तक 11,000 का डिफरेंस आया Gold में एंड सात आठ हज़ार रुपये का डिफरेंस आया है silver में। तो Gold एंड silver के प्राइस इंडियन मार्केट में आज ऊपर चले गए जब यूएस फेडरल रिजर्व ने कहा कि वो अपनी इजी मॉनेटरी पॉलिसी पर सेम स्टैंड करना चाहते हैं, यानी कि कुछ चेंज नहीं करना चाहते। अब ये इजी मॉनेटरी पॉलिसी क्या है? इजी मॉनेटरी पॉलिसी में क्या होता है, कैश सप्लाई को इंक्रीज करा जाता है by decreasing the interest rate. जब इंटरेस्ट रेट डिक्रीज होगा तो लोगों को बोरो करने में आसान होगा, बोरो करेंगे लोगों के हाथ में पैसा होगा तो वो स्पेंड करेंगे, स्पेंड करेंगे तो आगे इकॉनमी पे अच्छा ऊपर जाएंगे, इकॉनमी आगे जाएगी, फिर आपका वापस Inflation बढ़ जाएगा, महंगाई हो जाएगी and there you have it, back to square one. तो अपनी इकॉनमी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए कैश सप्लाई को इंक्रीज करना पड़ता है। कैश को इंक्रीज करोगे स्पेंडिंग्स बढ़ेगी। अभी सिंस Inflation राइजिंग ट्रेंड पे है, काफ़ी ऊपर नहीं है, तो it is a good time for them to actually boost cash supply. MCX पे Gold का फ्यूचर जो है 0.8% ऊपर जाके अराउंड 45,189 रुपीज़ पर 10 ग्राम्स पे आया और silver ने 1.2% ऊपर जाके अराउंड 68,000 रुपीज़ पर किलोग्राम पे आया। इब्जा के हिसाब से अगर हम रेट देखेंगे तो ये कल की बात करते हैं। कल closing rate triple nine gold का था अराउंड 44,791 रुपीज़ पर 10 ग्राम्स एंड silver का था ट्रिपल नाइन का 66,654 पर किलोग्राम। अगर हम आज सुबह के ओपनिंग रेट से कंपेयर करेंगे तो ट्रिपल नाइन Gold का प्राइस था 45,253 while silver was 67,590। तो यहाँ पर Gold में आपको डिफरेंस दिखेगा अप्रॉक्सीमेटली 400 टू 500 रुपीज़ का और silver में आपको डिफरेंस दिखेगा अप्रॉक्सीमेटली 1000 रुपीज़ का। ग्लोबल मार्केट में स्पॉट Gold जो था वो 0.5% ऊपर जाके 1752 डॉलर्स के आसपास आ गया पर आउंस, यानी कि पर 31.10 ग्राम्स। जब यूएस फेडरल रिजर्व ने बोला कि वो जो बेंचमार्क रेट है उसको जीरो के आसपास रखेगा थ्रू एटलीस्ट 2023, यानी कि एक साल नहीं आगे के दो साल की बात कर रहे हैं, और साथ साथ जो इंटरेस्ट रेट है उसे अनचेंज रखेगा नियर जीरो।
इसके वजह से यूएस डॉलर भी नीचे गया और जो बाकी करेंसीज में खरीदते हैं, यानी कि जो नॉन यूएस इन्वेस्टर्स हैं, उनके लिए अपेरेंटली Gold silver सस्ता हुआ। ग्राफिकल टर्म्स में अगर हम ये फाइव डे चार्ट देखते हैं तो हमने लोएस्ट अराउंड सेवनटीन हंड्रेड डॉलर्स पे Gold देखा, लेकिन अगर हम कल की बात करेंगे तो gold went to around seventeen thirty five US dollars and highest जो आज सुबह गया, या फिर अगर हम देखेंगे मार्केट ओपनिंग रेट के हिसाब से तो इट वाज एट सेवनटीन फिफ्टी, तो अराउंड फिफ्टीन ट्वेंटी डॉलर्स का हमने यहाँ पर एक स्पाइक देखा। सिमिलरली अगर हम silver की बात करेंगे तो rock bottom within the last five days was around twenty five point five dollars and जो ये इंक्रीज हुआ था उस पर वो ट्वेंटी सिक्स पॉइंट फाइव, यानी कि एक डॉलर का चेंज आया है टोटल यहाँ पर। बट अगर हम एक दिन की बात करें then it was around fifty to seventy cents only. अभी हमने बोला था कि जो बेंचमार्क रेट है या इंटरेस्ट रेट है उसे नियर जीरो रखना चाहते हैं, तो United States Fed fund rate कहाँ से आ गया? तो इसमें क्या होता है, डिपॉजिटरी इंस्टीट्यूशंस जो होते हैं, डिपॉजिटरी इंस्टीट्यूशन यानी कि जहां पर भी कंज्यूमर या कोई भी इंसान जो है लीगली पैसे को डिपॉजिट कर सकता है, फॉर एग्जांपल अ बैंक। तो इस चीज़ में क्या होता है, दो डिपॉजिटरी इंस्टीट्यूशन जो होते हैं, मान लो उनको ट्रांजैक्शन करनी है, एक के पास काफ़ी सारा पैसा है, एक के पास नहीं है, उसको अगर रातों रात पैसा चाहिए होता है वो दूसरे बैंक से रिक्वेस्ट कर सकता है, लेकिन यहाँ पर कोई कोलैटरल नहीं होता, यानी कि कुछ गिरवी भी नहीं रखना होता और रातों रात हो जाता है, यानी कि इट इज़ प्रिटी रिस्की। यहाँ पर आप देख सकते हो इनका जो Fed Fund Rate है it is at zero point two five percent. हमने नियर जीरो की बात की थी which ranges from zero to zero point two five percent, and ये जो सेम चीज़ हो रही है दिस हैपेंड इन टू थाउजेंड सेवन वाला रिसेशन। उसमें क्या हुआ था, उसमें हाउसिंग बबल फटा था। हाउसिंग बबल में आपको पता है काफी डिस्ट्रक्शन हुआ था, इट वाज केओटिक। वहां पर क्या है, जो बैंक है वो थोड़ा ज्यादा रिस्की ट्रेडिंग पे चले गए थे, and it just blasted on their face. तो 2007 से 2009 में आप देख सकते हो ये सिमिलर पैटर्न दिखा है, जब 2008 एंड में I think US Fed fund rate को डिक्रीज करना फिर शुरू किया था ताकि कुछ रिकवरी हो सके, and we can see something similar. उस समय भी 0.25% पे आया था, इस बार भी 0.25% पे हम आ चुके हैं। इवन दो 2011 में प्रेशियस मेटल ज़रूर ऊपर गए थे, लेकिन बीच-बीच में काफ़ी डल रहे थे। तो ऐसी जो सिमिलर चीज़ें हैं वो कुछ ना कुछ सालों में बार-बार आती रहती हैं और उसका जो इफेक्ट है लॉन्ग टर्म वाइज तो यही होता है कि भैया महंगाई आने वाली है, बच लो। हमने यूएस डॉलर के बारे में बात करी थी कि वो भी गिर गया, तो उससे बात आ जाती है DXY की, यानी कि इंडेक्स की। वो जो था गिरने से पहले वो at around 92 and then it went down to 91.3। तो ये एक मेजर फॉल है। इस मेजर फॉल को प्रेशियस मेटल्स ने हाई की तरह लिया और बाद में जब आपका इंडेक्स वापस ऊपर रिकवरी पे गया तो प्रेशियस मेटल ने फिर से ड्रॉप देखा। ज़्यादातर जो एशियन मार्केट्स हैं वो काफ़ी ऊपर को चल रही थी जब यूएस सेंट्रल बैंक ने कहा था वेडनेसडे को कि इकॉनमी जो है वो ट्रैक पर है for its fastest expansion in nearly 40 years. US treasury yields भी स्टेडी थी, यानी कि जब आप गवर्नमेंट डेट में पैसा लगाते हो जैसे बॉन्ड्स वगैरह, तो उसमें भी कुछ चेंज नहीं आया, but still it was on a rising trend. जो लोअर इंटरेस्ट रेट होते हैं उसके वजह से बुलियन पे कम जोर पड़ता है और वो सारा जो जोर होता है वो डॉलर पे चढ़ जाता है। रातों रात जो एस एंड पी 500 है यानी कि मार्केट इंडेक्स है उसने भी एक रिकॉर्ड हाई टच किया, अभी भी शायद काफी ऊपर है, जब फेड चेयरमैन जेरोम पॉवेल ने Inflation और बॉन्ड यील्ड से रिलेटेड बातें की।
जैसे कि बॉन्ड यील्ड जो है वो काफ़ी ऊपर जा चुकी है और Inflation में भी एक इनका एक फैक्टर आया था जो कि हम अभी डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं projected annual inflation rate in the US. 2020 में जब पेंडेमिक चल रहा था तो Inflation कम थी and here it shows 0.62 percentage, या तो ये तो प्रोजेक्टेड के हिसाब से, लेकिन एनीवेज हमें ये पता था कि जब पेंडेमिक ओवर होगा तो महंगाई आने वाले टाइम में बढ़ेगी। एंड वही प्रोजेक्शन के हिसाब से 2021 में इट्स एट 2.24%। काफ़ी जगह ये मेंशन्ड है कि 2.4% भी जा सकती है, लेकिन अगर हम अभी की बात करें तो अभी इट्स एट अप्रोक्सीमेटली 1.7%। अभी यहाँ भी राइजिंग ट्रेंड एक्सपेक्ट करा जा रहा है। सेम आई थिंक फेड की मीटिंग में भी यही बात हुई थी कि it can go up to 2.4%। And तब तक ये बोला था इन्होंने कि जब तक Inflation Rate 2% के नीचे नीचे चलता रहेगा इंटरेस्ट रेट को वो चेंज नहीं करेंगे। इसका यही मेन मतलब है कि लोगों के पास पैसा होगा, लोग पैसा बोरो करेंगे, उससे इकॉनमी को बूस्ट आएगा। अब वहाँ इकॉनमी को बूस्ट आएगा, उसी के बाद Inflation आएगी बाद में कल को। अब Inflation जब बढ़ जाएगा उसी के बाद ही वो इंटरेस्ट रेट को बढ़ाएंगे, क्योंकि उनके लिए सेंस होता है। जब इंटरेस्ट रेट्स लो होते हैं, लोग बोरो करते हैं, काफ़ी पैसा, बिजनेस वगैरह सेट होता है, जॉब्स वगैरह क्रिएट होती हैं, तो अनएम्प्लॉयमेंट जो रेट है उसको भी थोड़ा रिलीफ मिलेगा। एंड ये सबको बूस्ट जब एक, एक स्पेसिफिक हाइट तक लेके जाते हैं, उसी के बाद it will make sense to pull the money out of people's pocket. तो ऐसा कहा जाता है जो फेडरल रिजर्व है वो इकोनॉमी को ब्रेक्स भी लगा सकता है, वो एक्सेलरेट भी कर सकता है by pumping money, by lowering the interest rates and by hiking it. तो यहाँ हमने बात कर ली कि ये जो थोड़ा सा रातों रात ये जो ड्रामा चला था, इस ड्रामे में हमने Gold एंड silver में क्या-क्या प्राइस डिफरेंस देखा है। तो इस टाइम पर आप लोगों के मैक्सिमम फ्लड हो जाता है सवालों का कि अब तो प्राइस बढ़ गया है, अब लेना चाहिए, अब क्या ऊपर जाके 50,000 तक पहुंच जाएगा या फिर वापस 40,000 पे आने के चांसेस है। देखो मुझे नहीं पता है, ना ही आपके साइड वाले को पता है, ना ही इस वीडियो के नीचे जो comment कर रहे हैं उनको पता है। सब अपना प्रेडिक्शन डाल सकते हैं, you are free to do so, you are free to say anything, but यहाँ पर आप किसी पे एग्जैक्टली रिलाई नहीं कर सकते हो। इन दी एंड आपका पैसा होता है, आपको कहाँ लगाना है, किस टाइम पे लगाना है, it's all up to you. Timing देखो बेस्ट तब होती है जब आपके पास पैसा होता है और जब आपको नेचुरल डिप मिल जाता है, यानी कि जब Gold के प्राइसेस या किसी भी प्रेशियस मेटल्स या कमोडिटी या किसी भी चीज़ का प्राइस नीचे चले जाता है तो आपको उसको जल्दी से जल्दी खरीदने का मौका मिल जाता है। अगर मान लो आपकी मैरिज है और आपने मैरिज गोल्स बनाए हैं to buy let's say gold till the next year, तो it, it means you start buying now, you don't wait for a certain price to hit. ये नहीं होगा कि आप वेट करोगे रॉक बॉटम तक आ जाए। अब आपको पता है कि नीचे कहाँ तक जा सकता है, आपको नहीं पता है, मुझे भी नहीं पता है, मे बी वो रॉक बॉटम की जगह वापस ऊपर चल जाए, so we never know. Just keep goals, जैसे ten ten percent every month, twenty twenty percent every month, या फिर अगर ज़्यादा नीचे गिर जाता है then buy fifty percent, buy fifty percent now and get done with it. इसमें ओवर थिंकिंग करने की ज़रूरत नहीं है। लॉन्ग टर्म के लिए वैसे भी आप Gold silver ले रहे हो, it will definitely go up, so do not worry about that. So आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। कल आपके लिए मैं लेकर आ रहा हूँ एक अनबॉक्सिंग वीडियो एज पर Instagram, जो मैंने पोल रन करा था, आपने मैक्सिमम वोट करा था फॉर द अनबॉक्सिंग वीडियो।
और एल बी एम ए की जो 2021 प्रेडिक्शन वाली वीडियो है वो आई थिंक संडे को आ जाएगी। Thank you so much for getting that video to 100 likes. मैं उसको जल्दी आपके लिए ज़रूर लेकर आऊँगा। वीडियो अच्छा लगा है आज का तो please make sure to hit the like button, comment करें अपने थॉट्स, शेयर करें इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, Subscribe करें मेरे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक कर लें नोटिफिकेशंस के लिए। So in the end, thanks for watching.